Hello student, good morning. तो स्टूडेंट्स आज हम लोग स्टार्ट करेंगे Vector और देखेंगे स्टूडेंट्स इसका प्रॉपर्टीज, यानी कि Vector एंड properties जो एक्सरसाइज NCERT में 10.1 है और ये आर एस अग्रवाल का जो बुक है, तो आर एस अग्रवाल का बुक में एक्सरसाइज 22 को आज हम लोग स्टार्ट करेंगे। तो इसको स्टार्ट करने से पहले हम लोग देख लेंगे स्टूडेंट्स कि Vector क्या है और इसका जो भी प्रॉपर्टीज होगा वो सारे प्रॉपर्टीज पर आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो समझिए स्टूडेंट्स, सबसे पहले ये Vector क्या होता है। तो Vector एक ऐसा लाइन है स्टूडेंट्स जिस लाइन का मैग्नीट्यूड भी हो और उसका डायरेक्शन भी हो, समझे। Vector एक, देखिए मैथ में हम लोग Vector का ना उसका ये नहीं, जैसे हम लोग का वहाँ पे फिजिक्स में पढ़ते थे सेम वही चीज़ Vector यहाँ भी है, समझे। क्लास 11th में जो आप लोग फिजिक्स में पढ़े वही चीज़ है, लेकिन वहाँ पे आपको सर जो बताएंगे वो लाइन नहीं बोलेंगे, ठीक है। सर बोले होंगे कि जो भी सर बोलेंगे आप लोग को याद है, हम अपने मेथड से आपको बताएंगे, आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग समझते हैं कि सबसे पहले Vector क्या है। तो स्टूडेंट्स Vector एक ऐसा लाइन है जिस लाइन का मैग्नीट्यूड भी हो, मैग्नीट्यूड में परिमाप, यानी कि इस लाइन का कितना सेंटीमीटर का ये लाइन बना हुआ है और इस लाइन का आपको डायरेक्शन भी पता चले कि इस लाइन का डायरेक्शन किधर है। यानी कि स्टूडेंट्स एक ऐसा लाइन जिसका परिमाप भी हो और जिसमें क्या हो तो उसका दिशा भी हो, उसी को हम लोग Vector बोलेंगे। देखिए जैसे कि यहाँ पे ये जो लाइन हम खींचे तो इस लाइन सीधा सा एक लाइन खींचते हैं, यहाँ पे जो है कि ये लाइन खींचे तो ये लाइन का डायरेक्शन हम इधर कर दिए तो ये क्या हो गया आपका एक Vector हो गया। क्योंकि यहाँ पे जो पॉइंट ए है और यहाँ पे जो पॉइंट बी है इसका कुछ ना कुछ तो डिस्टेंस होगा, दोनों पॉइंट के बीच का कुछ ना कुछ तो इस लाइन का वैल्यू निकलेगा, कुछ ना कुछ परिमाप निकलेगा। तो इसका परिमाप भी हो गया और अब देखिए दिशा भी हो गया, इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, Vector बोलेंगे। यानी कि Vector एक ऐसा लाइन है जिसमें क्या हो, परिमाप भी हो और उसका दिशा भी हो, उसी लाइन को हम लोग Vector बोलेंगे। तो चलिए ये तो हो गया, समझ में आ गया होगा। अब हम लोग इसका डेफिनेशन समझ लेते हैं। तो इसका डेफिनेशन वैसे आएगा नहीं कभी एग्जाम में कि व्हाट इज Vector, लेकिन फिर भी समझने के लिए लिख लेते हैं। Directed line segment is called a vector, यानी कि जो लाइन में क्या हो, डायरेक्शन हो और क्या हो उसका मैग्नीट्यूड भी हो, सेगमेंट में सोई परिमाप भी हो, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे तो Vector बोलेंगे। यहाँ पे लिखेंगे directed line, directed line segment, segment is called a vector, a vector, यानी कि directed line segment is called a vector. जिस लाइन में क्या हो तो परिमाप तो होगा ही, लाइन का तो जरूर परिमाप होगा, तब तो वो लाइन आप बना पाइएगा 2 सेंटीमीटर, 3 सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर, तो वो लाइन में परिमाप तो होगा ही, लेकिन उसका दिशा भी होगा, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे तो Vector बोलेंगे। अब समझिए, अब हम लोग समझेंगे कि Vector को हम लोग डिनोट कैसे करते हैं, ठीक है। यानी कि इसका डिनोटेड करने का तरीका हम लोग समझेंगे, डिनोटेड कैसे करेंगे Vector को, वो चीज़ समझिए। तो ये ए बी है, ए भी आपका क्या हो गया, एक Vector है। क्यों है ये Vector? क्योंकि आप बोलिएगा सर अभी आप लाइन बताइए, लाइन है, लाइन तो है, लेकिन अब इसको हम लोग लाइन नहीं देखेंगे क्योंकि यहाँ पे इसका डायरेक्शन भी हम लोग को दिख रहा है, इसलिए एक Vector है। तो ये डायरेक्शन किधर से किधर तक है, ए से लेकर के बी की ओर है, तो ए से लेकर के बी की ओर आप डायरेक्शन ऊपर लगा दीजिए, ये आपका Vector हो गया ए बी Vector. आप इसी ए बी Vector को ये भी लिख सकते हैं बी ए Vector, लेकिन यहाँ पे आपको माइनस लगाना होगा। क्यों माइनस लगाना होगा? क्योंकि आपका डायरेक्शन ए से बी की ओर है और आप दिखा रहे हैं बी से ए की ओर लिख रहे हैं, लिख रहे हैं कि नहीं, बी से ए की ओर, इसलिए हम लोग डायरेक्शन उल्टा चल रहे हैं, तो यहाँ पे माइनस कर देंगे। तो ये आपका हो गया Vector को डिनोट करने का तरीका। इसी ए बी Vector को आप एक और तरीका से डिनोट कर सकते हैं। क्या है वो तरीका? तो आप इसको A vector, small A vector से भी डिनोट कर सकते हैं। यदि आपको दो लेटर से नहीं डिनोट करने का मन कर रहा है तो स्मॉल ए Vector, यानी कि आप बड़ा ए Vector यहाँ पे बड़ी ए लिख करके नहीं इसको डिनोट कर दीजिएगा, छोटी हमेशा स्मॉल लेटर से आपको दिखाना है। जब आप सिंगल नम-, सिंगल लेटर से दिखाइएगा ना तो हमेशा स्मॉल लेटर लेकर के, ठीक है, कैपिटल लेटर में नहीं दिखाइएगा, नहीं तो वो रॉन्ग हो जाएगा। तो ये था आपका डिनोट करने का तरीका। अब हम लोग समझेंगे स्टूडेंट्स इसी में कि मान लीजिए कोई एक पॉइंट दे दिया हुआ है, इस पॉइंट मान लेते हैं ये पॉइंट ए दिया हुआ है, समझे, तो इस ए पॉइंट का कुछ ना कुछ तो कोऑर्डिनेट होगा। क्या क्या होगा, एक्स होगा, वाई होगा और जेड होगा। एक बार आप बोलिए हम क्या बोले यहाँ पे, जैसे एक पॉइंट है तो इस पॉइंट का, पॉइंट ए का कुछ ना कुछ तो कोऑर्डिनेट होगा, वो कोऑर्डिनेट एक्स हो गया, वाई हो गया, जेड हो गया। तो ये जो एक्स वाई जेड है, यही एक्स वाई जेड इस पॉइंट का स्केलर कहलाएगा। क्या बोलेंगे इस एक्स वाई जेड को? तो स्केलर। और स्केलर मीन्स क्या होता है, अदिश होता है, समझे, अदिश। तो ये आपका अदिश हो गया, यानी कि ये जो पॉइंट ए है, पॉइंट ए का कोऑर्डिनेट एक्स वाई जेड, इसी एक्स वाई जेड को हम लोग क्या बोलते हैं, स्केलर बोलते हैं। अब आप समझिए स्टूडेंट्स कि इसका हम लोग पोजीशन Vector कैसे लिखेंगे। इसी पोजीशन Vector को हम लोग बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में पी वी, यानी कि पोजीशन Vector ऑफ ए, ये ए का पोजीशन Vector लिख रहे हैं, ठीक है, पोजीशन Vector, एक बार फुल फॉर्म में लिख देते हैं पोजीशन Vector. इसी पोजीशन Vector को हम लोग क्या बोलते हैं, तो पी वी भी बोलते हैं, ठीक है। तो पोजीशन Vector ऑफ ए, जिसको हम लोग ए Vector लिखेंगे, तो ये ए Vector क्या हो जाएगा जानते हैं, ये जो इसका स्केलर है एक्स वाई जेड, इसी स्केलर के साथ एक बार आप आई कैप लगा दीजिए, एक बार जे कैप, फिर के कैप। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, X I cap plus Y J cap, फिर प्लस जेड के कैप। अब आप लोग बोलिए सर चलिए ये आई जे के तो हम लोग समझते हैं, लेकिन ये कैप आप क्या लिख दिए, ज़रूर आप लोग पढ़े होंगे ये कैप के बारे में, अभी आगे हम डिस्कस करेंगे, ठीक है, आप टेंशन मत लीजिए। बस अभी समझिए कि यदि आपको पोजीशन, जब आपको कोई एक पॉइंट दे दे ए Vector, मतलब ए पॉइंट, और उसका आपको कोऑर्डिनेट एक्स वाई जेड दे दे और बोले कि अब इसका ए का, इस ए पॉइंट का हमको क्या पोजीशन Vector बताइए क्या होगा, तो आपको क्या लिखना है, X I cap plus Y J cap plus Z K cap.
तो स्टूडेंट्स जब हम लोग वेक्टर का क्वेश्चन बनाएंगे तो उस वक्त तो आपको एक्स वाई जेड नहीं दिया रहेगा, एक्स के जगह टू थ्री फोर रहेगा, तो वहाँ पे क्या हो जाएगा two i cap plus three j cap plus four k cap. यदि थ्री फोर फाइव रहा तो three i cap plus four j cap plus five k cap, इस तरह करके लिखेंगे। तो ये आपका था पोजीशन वेक्टर लिखने का तरीका। अब स्टूडेंट्स मान लीजिए ये तो इम्पोर्टेंट है, लेकिन इससे कई गुना ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये बात है और ये आपका सवाल में बहुत ज़्यादा यूज होगा। मान लीजिए आपके पास कोई एक वेक्टर दे दिया, ए बी वेक्टर, ठीक है, ए बी वेक्टर आपको दे दिया और यहाँ पे आपको दोनों का कोऑर्डिनेट भी दे दिया। क्या दे दिया, तो बी का कोऑर्डिनेट थ्री फोर और अच्छा चलिए थ्री टू और वन ले लेते हैं, थ्री टू और वन, और यहाँ पे आपको मिल गया है ए का कोऑर्डिनेट वन टू और थ्री। अब आपको बोल देगा ना कि आप पोजीशन, आप हमको ए बी वेक्टर बताइए क्या होगा। यानी कि स्टूडेंट जब आपको दो पॉइंट दे दे, ए पॉइंट और बी पॉइंट, क्या करेगा जब आपको दो पॉइंट दे देगा, एक ए पॉइंट और एक बी पॉइंट, और आपको बोल देगा आप ए बी वेक्टर बताइए क्या होगा, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पे यदि पॉइंट पी लिखा होगा, यहाँ पे पॉइंट क्यू, तो आपको बोलेगा पी क्यू वेक्टर बताइए। यहाँ पे लिखा है पॉइंट ए, यहाँ पे बी, तो आपको बोलेगा आप ए बी वेक्टर बताइए, समझे। यहाँ पे यदि एक्स लिखा रहेगा, यहाँ पे वाई, तो बोलेगा एक्स वाई वेक्टर बताइए। तो ये चीज़ में तो आपको कन्फ्यूज नहीं होना है। यहाँ पे ए लिखा है, यहाँ पे बी, तो ए बी वेक्टर हो गया। तो देखिए ए बी वेक्टर क्या लिखेंगे, जब भी कभी आपको दो वेक्टर को लिखना हो ना, तो पहले आगे वाला वेक्टर का पोजीशन वेक्टर माइनस पीछे वाला वेक्टर जो है, मतलब माइनस, ये तो वेक्टर नहीं, मतलब आगे वाला पॉइंट का क्या पोजीशन वेक्टर माइनस पीछे वाला पॉइंट का पोजीशन वेक्टर, यानी कि position vector of B minus position vector of A आप निकाल दीजिएगा। ये आपका क्या हो जाएगा, ए बी वेक्टर हो जाएगा। एक बार आप फिर से समझिए स्टूडेंट, जब आपको दो पॉइंट दे दे और बोले कि आप हमको ए बी वेक्टर दिखाइए, ठीक है, जैसे एक पॉइंट यहाँ पे ए, यहाँ पे बी दे दिया और आपको बोला कि आप ए बी वेक्टर बताइए क्या होगा, तो position vector of B minus position vector of A लिखेंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे क्या लिखेंगे, पोजीशन वेक्टर ऑफ बी आपका क्या हो जाएगा, सोच के देखिए, three i cap plus two j cap plus z k cap, यहाँ पे होगा कि नहीं, तो यहाँ पे लिखिए three i cap plus two j cap plus k cap, क्योंकि वन के कैप लिखिए सर या फिर सिर्फ के कैप लिखिए तो यही होता है, ठीक है। फिर इसमें क्या करेंगे, तो minus position vector of A, तो पोजीशन वेक्टर ऑफ ए सोच के देखिए क्या हो जाएगा, सिर्फ i cap plus two j cap plus three k cap, यही ना है पोजीशन वेक्टर लिखने का तरीका। हम बोले थे जो स्केलर होगा उसी के साथ आई कैप जे कैप और के कैप लगा देंगे। अब देखिए स्टूडेंट्स, अब आप इसको माइनस कर दीजिए। तो देखिए जब भी कभी आप वेक्टर में माइनस कीजिएगा या फिर प्लस कीजिएगा तो जो सेम राशि का चीज़ होगा ना उसको सेम के साथ ही आपको प्लस या माइनस करना है। जैसे आप लोग सेवन एट क्लास में बहुत ज़्यादा पढ़े हैं कि three x plus four y होता है, तो क्या ये थ्री वाई थ्री और फोर को हम लोग जोड़ते हैं? नहीं जोड़ते हैं। क्यों नहीं जोड़ते? क्योंकि यहाँ पे अलग राशि है, यहाँ पे एक्स है और यहाँ पे वाई है, इसलिए नहीं जोड़ते थे।
यही यदि यहाँ पे थ्री एक्स हो प्लस थ्री एक्स हो तब हम लोग इसके जगह पर सिक्स एक्स लिख देंगे, क्योंकि दोनों का राशि सेम है। उसी तरह स्टूडेंट जब कभी आप दो वेक्टर को यहाँ पे जोड़िएगा या फिर घटाइएगा तो जो सेम स्केलर होगा उसको सेम के साथ ही, ये आई आई के साथ ही जुड़ेगा और माइनस भी होगा, ये जे आपका जे के साथ ही जुड़ेगा और माइनस भी होगा, ये के आपका के के साथ ही जुड़ेगा और माइनस भी होगा, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान में रखना है, इसमें आप कहीं कंफ्यूज ना हो जाइएगा, समझे। जो सेम स्केलर होगा ना वो सेम के साथ ही जुड़ेगा भी और माइनस भी होगा। तो देखिए ये थ्री आई कैप में माइनस आई कैप कीजिएगा तो क्या हो जाएगा, टू आई कैप। ये टू जे कैप में माइनस टू जे कैप, अच्छा ये तो पूरा कैंसिल हो गया, तो प्लस जीरो जे कैप हो जाएगा। फिर ये के कैप में माइनस थ्री के कैप करेंगे तो माइनस टू के कैप हो जाएगा। तो ये आपका हो गया ए बी वेक्टर निकालने का तरीका। एक बार आप हमसे फिर से समझिए स्टूडेंट्स कि जब भी कभी दो जब भी कभी आपको वेक्टर का दो पॉइंट मिल जाए और बोले कि अब हमको ये पॉइंट ए दे दिया है, यहाँ पे एक पॉइंट बी दे दिया और बोला कि अब ए बी वेक्टर बताइए क्या होगा, तो क्या लिखिएगा, position vector of B minus position vector of A, बस कर देंगे माइनस, ये आपका हो गया। अब स्टूडेंट्स थोड़ा सा आपको हम एक पॉइंट बता देते हैं कि यदि आपको दो, जैसे कि वेक्टर का पॉइंट मिल गया ए पॉइंट और बी पॉइंट, या फिर आपको दो वेक्टर मिल गया और आपको बोल दे कि आप दोनों वेक्टर को जोड़िए, तो कैसे जोड़ेंगे, आप दोनों वेक्टर को माइनस कीजिए तो कैसे माइनस करेंगे, आप उस चीज़ को समझिए। चलिए मान लीजिए आपके पास ए वेक्टर यहाँ पे दे दिया है three i cap plus five j cap plus ten k cap, and यहाँ पे आपको दे दिया बी वेक्टर, तो बी वेक्टर क्या दे दिया समझ लेते हैं, अपने मन से कुछ एग्जांपल ले लेते हैं, four i cap plus two j cap plus three k cap, और आपको क्या बोल दिया कि अब A vector plus B vector बताइए क्या होगा, और ये फर्स्ट नंबर बात, और सेकंड नंबर इसी में बोल देगा ना कि अब A vector minus B vector बताइए क्या होगा, तो क्या आप नहीं बता पाइएगा, A vector plus B vector क्या होगा, तो ये आई आई के साथ जुड़ जाएगा, ये जे जे के साथ जुड़ेगा, ये के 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 साथ जुड़ेगा। I vector minus B vector क्या होगा, sorry A vector minus B vector क्या होगा, तो आई वाला टर्म आई के साथ माइनस, ये जे वाला टर्म जे के साथ माइनस, और ये के वाला टर्म के के साथ माइनस करना। तो ये आपका रहेगा होमवर्क, ठीक है, आप इसको बनाइएगा और हमको बना के दिखाइएगा। अभी तो वैसे वैसे ही झूठ का होमवर्क दे दिया, अभी बहुत सारा होमवर्क आपको एक्सरसाइज से ही मिलेगा। चलिए और आगे थोड़ा सा कुछ बात पे हम लोग डिस्कस करते हैं स्टूडेंट्स। इसी में स्टूडेंट्स हम लोग समझेंगे कि मॉड्यूलस क्या होता है, ठीक है। यानी कि स्टूडेंट्स जब आपको कोई एक वेक्टर मिल जाए और बोलेगा उस वेक्टर का मॉड्यूलस बताइए, मॉड्यूलस और मैग्नीट्यूड ये दोनों सेम होता है, समझे। मैग्नीट्यूड मीन्स परिमाप और मॉड्यूलस मीन्स भी वही होता है, ठीक है। इसमें वेक्टर में मॉड्यूलस और मैग्नीट्यूड दोनों सेम है। मॉड्यूलस भी बोले फाइंड करने, यानी कि उसका हम लोग क्या निकालेंगे तो परिमाप निकालेंगे, और यदि मैग्नीट्यूड भी बोले निकालने तो भी उसका क्या निकालेंगे, परिमाप ही निकालेंगे, ठीक है। तो अब समझेंगे कि कैसे आखिर निकालते हैं मॉड्यूलस या फिर मैग्नीट्यूड। तो हम लोग यहाँ पे समझेंगे मॉड्यूलस, और इसी मॉड्यूलस को हम लोग क्या बोलते हैं तो मैग्नीट्यूड भी बोलते हैं, बोलते हैं ना। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे मैग्नीट्यूड भी, मॉड्यूलस बोलिए या फिर क्या बोलिए तो मैग्नीट्यूड बोलिए, ये दोनों बात आपका सेम है, ठीक है। आप दोनों में से कुछ भी बोलिए, कोई भी वेक्टर दे दिया, उस वेक्टर का मॉड्यूलस फाइंड कीजिए या फिर उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड फाइंड कीजिए, तो सेम बात है। जैसे आपको एक ए वेक्टर दे दिया, A vector x i cap दे दिया plus y j cap plus z k cap. आपको बोला है स्टूडेंट्स कि ये ए वेक्टर का अब हमको मॉड्यूलस फाइंड करके बताइए क्या होगा, तो मॉड्यूलस या फिर बोल दे कि इस ए वेक्टर का अब हमको मैग्नीट्यूड फाइंड करके बताइए क्या होगा, तो यहाँ पे लिखेंगे मॉड्यूलस बोले या फिर मैग्नीट्यूड बोले, इसका मतलब होता है मॉड लगाना, ठीक है। और इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो रूट अंडर आई का जो कंपोनेंट है, यानी कि आई के साथ जो गुना के रूप में इधर होगा, जे के साथ जो गुना के रूप में होगा और के के साथ जो गुना के रूप में होगा, ठीक है, उसी का हम लोग क्या करेंगे तो स्क्वायर कर देंगे, यानी कि mod of A vector equal to x का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर प्लस जेड का स्क्वायर। तो ये आपका हो गया मॉड्यूलस बोलिए या फिर मैग्नीट्यूड बोलिए, उसका फाइंड करने का फॉर्मूला। यानी कि स्टूडेंट्स जब भी कभी एक बार फिर से रिपीट कर देते, कोई वेक्टर दे दिया और बोला कि इस वेक्टर का आप हमको मैग्नीट्यूड बताइए या फिर इस वेक्टर का आप हमको मॉड्यूलस फाइंड करके बताइए, तो root under x square plus y square plus z square कर देंगे। ये आपका हो गया मॉड्यूलस और मैग्नीट्यूड फाइंड करने का तरीका। अब आप समझिए यूनिट वेक्टर क्या होता है, ठीक है, यूनिट वेक्टर क्या होता है उसको समझिए। यूनिट वेक्टर, यूनिट वेक्टर क्या होता है स्टूडेंट्स, यूनिट वेक्टर इसी को हम लोग कैप से डिनोट करते हैं। अभी जो हम बोल रहे थे ना कैप, उसी को हम लोग यूनिट वेक्टर बोलते हैं। जैसे कोई एक वेक्टर आपको ए वेक्टर दे दिया है, x i cap plus y j cap plus z k cap. अब ये ए वेक्टर को आपको क्या बोलेगा, तो यूनिट वेक्टर में बताइए क्या होगा, ठीक है, change change into unit vector, यानी कि इस ए वेक्टर को आपको यूनिट वेक्टर में चेंज करना है, चेंज इनटू यूनिट वेक्टर। तो देखिए स्टूडेंट्स इसको हम लोग कैसे चेंज करेंगे। ये जो ए वेक्टर है ना, यूनिट वेक्टर में चेंज करने का तरीका यही होता है स्टूडेंट्स। ये जो ए वेक्टर है यहाँ पे लिख दीजिए और इसका फिर आप यहाँ पे नीचे मैग्नीट्यूड लगा दीजिए, ये आपका यूनिट वेक्टर में चेंज हो गया। यानी कि स्टूडेंट्स कभी भी आपको क्वेश्चन बोले कि एक वेक्टर आपको दे दिया हुआ है, ठीक है, और बोले कि इस वेक्टर को आप यूनिट वेक्टर में हमको चेंज करके बताइए क्या होगा, तो यूनिट वेक्टर में कैसे लिखेंगे, ये जो वेक्टर है वो तो रहेगा ही, फिर डिवाइडेड बाय इस वेक्टर का नीचे परिमाप लगा देना है, तो वही करेंगे यहाँ पे A vector divided by magnitude of A vector. अब स्टूडेंट्स आप समझिए कि ये जो यूनिट वेक्टर है, इसी मतलब इस ए वेक्टर को हम लोग चेंज कर रहे हैं, तो यहाँ पे ए कैप भी आप इसको लिख सकते हैं, ए कैप इक्वल टू क्या हो जाएगा, तो A vector divided by magnitude of A vector. अब देखिए स्टूडेंट्स जब भी कभी ये जो है यूनिट वेक्टर का जो मॉड्यूलस होता है ना, वो हमेशा वन के बराबर होता है। किसके बराबर होता है, तो वन के बराबर होता है। जैसे कि हम लोग यहाँ पे लिखेंगे इसका ए कैप का जो सो मॉड्यूलस क्या होता है तो वो वन के बराबर होता है। ये ऑब्जेक्टिव में आ सकता है कि मैग्नीट्यूड ऑफ यूनिट वेक्टर, तो आपको वन लिख देना, उसमें ऑप्शन रहेगा वन, जीरो, टू, इन्फिनिटिव, इनमें से कोई नहीं, कुछ भी इस टाइप का ऑप्शन दे दे तो जहां भी आपको मैग्नीट्यूड ऑफ किसका यूनिट वेक्टर बोले तो उसका वैल्यू वन बताना। यूनिट आप नाम से सुनिए और समझिए, यूनिट मीन्स क्या होता है इकाई, इकाई मीन्स क्या होता है एक होता है, यानी कि जिस वेक्टर का मैग्नीट्यूड एक के बराबर होगा उसी को हम लोग क्या बोलेंगे तो यूनिट वेक्टर बोलेंगे। Change a vector into a vector of magnitude P units, इसका मतलब क्या हुआ, एक वेक्टर आपको दे देगा और बोलेगा ना कि इस वेक्टर को आप पी यूनिट्स में चेंज करके बताइए क्या होगा। पी के जगह बोल देगा फाइव यूनिट्स में चेंज करके दिखाइए क्या होगा, टेन यूनिट्स में चेंज करके दिखाइए क्या होगा, तो फोर यूनिट्स में चेंज करके दिखाइए क्या होगा। सेम यही फॉर्मूला, ठीक है, लेकिन आपको यहाँ पे क्रॉस कर देना, जितना यूनिट्स बोले, फाइव बोला तो फाइव से मल्टीप्लाई, टेन बोल दे तो टेन से मल्टीप्लाई, पी बोल दिया तो, तो पी से मल्टीप्लाई, यानी कि इसको हम लोग क्या लिखेंगे, A vector divided by magnitude of A vector और क्रॉस यहाँ पे क्या कर देंगे, पी कर देंगे। मतलब जितना यूनिट्स बोले उसी से आपको खाली मल्टीप्लाई कर देना और कहीं कुछ है ही नहीं। आप समझिए स्टूडेंट्स, मान लीजिए आपको कोई एक वेक्टर दे दिया, ये ए बी वेक्टर ए, और यहाँ पे आपको दे दिया बी, और ये ए बी वेक्टर को कोई एक पॉइंट है जो कि इस पॉइंट को पी मान लेते हैं, कोई एक पॉइंट पी है जो इसको एम रेशियो एन में क्या कर रहा है तो डिवाइड कर रहा है, यानी कि एम रेशियो एन में इसको कट कर रहा है। कोई एक वेक्टर ए बी है, इस ए बी वेक्टर को एक point P M ratio N में डिवाइड कर रहा है, तो आप यहाँ से हमको इंटरनली एक्स वेक्टर बताइए क्या होगा, क्या बोलेगा तो इंटरनली और एक्सटर्नली का फॉर्मूला आप लोग पढ़े थे टेंथ में भी और इलेवेंथ में भी, स्ट्रेट लाइन में हम बताए थे आप लोग को इंटरनली और एक्सटर्नली लिखने का फॉर्मूला। तो क्या था स्टूडेंट्स इंटरनली और एक्सटर्नली लिखने का फॉर्मूला, आप समझिए। इंटरनली जब भी बोलता था तो बीच में प्लस होता था और एक्सटर्नली बोलता था तो बीच में माइनस होता था, यही ना फॉर्मूला था। तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि क्या एक्स वेक्टर हमको क्या बोलेगा, इंटरनली बताइए लेकिन एक्स वेक्टर का इंटरनली, इंटरनली ठीक है, एक्स वेक्टर। तो एक्स वेक्टर क्या हो जाएगा बताइए, M B vector, M B vector plus N A vector divided by M plus N. ये आपका इंटरनली फॉर्मूला आ गया एक्स वेक्टर का, क्या हो जाएगा तो M B vector plus N A vector divided by M plus N. इसी में स्टूडेंट्स जब आपको बोल दे एक्सटर्नली बताइए क्या बोलेगा, एक्सटर्नली, एक्सटर्नली, तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, सेम यही फॉर्मूला लेकिन बीच में माइनस हो जाएगा, यानी कि M B vector minus N A vector divided by M minus N. और स्टूडेंट्स जब कोई एक वेक्टर दे दिया है, चलिए उसको भी लिख ही देते हैं, ये कोई एक वेक्टर है ए बी, जिसको कोई कोई एक पॉइंट P है जो दोनों को सेम रेशियो पे काट रहा है, ठीक है, ये दोनों को क्या कर रहा है, ये ए बी वेक्टर जो है, ए बी वेक्टर को एक पॉइंट P सेम रेशियो में काट रहा है, तो आप यहाँ से हमको मिड पॉइंट का फॉर्मूला एक्स वेक्टर बताइए क्या हो जाएगा। तो क्या होता है एक्स वेक्टर, तो A vector plus B vector divided by two, यही ना होता था m plus n divided by two. तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, A vector plus B vector, ये ए वेक्टर यहाँ पे, यहाँ पे बी वेक्टर को दोनों को जोड़ के फिर उसको टू से डिवाइड कर दीजिए, तो ये आपका हो गया मिड पॉइंट ऑफ पी। यानी कि स्टूडेंट डायरेक्ट आपको जब भी कभी बोल दे वेक्टर में कि आप मिड पॉइंट फाइंड करके बताइए क्या होगा, तो इस फॉर्मूला का यूज कर देना A vector plus B vector divided by two का। अब एक काम कीजिए स्टूडेंट्स, आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर एक्सरसाइज पे चलेंगे। तो चलिए स्टूडेंट्स, आप लोग आर एस अग्रवाल का यदि बुक बना रहे हैं तो एक्सरसाइज 22 निकाल लीजिए, और यदि आप लोग NCERT का बुक बना रहे हैं स्टूडेंट्स तो एक्सरसाइज 10.1 निकाल लीजिए, ठीक है। देखिए स्टूडेंट्स, इसका फर्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, write down the magnitude of each of the following vectors, यानी कि जितना भी वेक्टर्स दिया हुआ है ना, आप सभी का हमको मैग्नीट्यूड फाइंड करके बताइए कि क्या होगा। जैसे कि स्टूडेंट्स इसका वन का वन नंबर क्वेश्चन, एक्सरसाइज 22 का वन का वन नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, तो ए वेक्टर इक्वल टू आपको दे दिया है i cap plus two j cap फिर प्लस फाइव के कैप, और आपको क्या बोला है कि आप इसका मैग्नीट्यूड फाइंड करके बताइए क्या होगा। तो मैग्नीट्यूड बोल दे या फिर मॉड्यूलस बोल दे, तो क्या करेंगे यहाँ पे मॉड ऑफ ए वेक्टर लिखेंगे कि नहीं, रूट अंडर एक्स का स्क्वायर, तो यहाँ पे एक्स कुछ नहीं है तो क्या है वन है, यानी कि वन का स्क्वायर फिर प्लस टू का स्क्वायर फिर प्लस फाइव का स्क्वायर, आप सबको जोड़ दीजिए स्टूडेंट, तो फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव प्लस टू का स्क्वायर फोर, तो ट्वेंटी फाइव प्लस फोर मिलकर के ट्वेंटी नाइन और प्लस वन का स्क्वायर वन, तो मिलकर के क्या हो जाएगा रूट थर्टी। ये आपका क्या हो गया तो मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर, ठीक है। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर टू पे चलते हैं। Find a unit vector in the direction of the vector. अब बोल दिया आपको कि अब यूनिट वेक्टर फाइंड करके बताइए कि क्या होगा। टू नंबर का वन नंबर क्वेश्चन क्या बोला है कि अब यूनिट वेक्टर बताइए, three i cap plus four j cap minus five k cap. तो हम लोग यहाँ पे लेट कर लेंगे इसको ए वेक्टर इक्वल टू क्या, तो three i cap plus four j cap minus five i cap, three i cap plus four j cap minus five k cap. इसको बोला है स्टूडेंट्स कि आप इसका यूनिट वेक्टर फाइंड कीजिए क्या होगा। तो यूनिट वेक्टर मीन्स क्या होता है, चलिए यहाँ पे एक बार लिख लेते हैं यूनिट वेक्टर। तो यूनिट वेक्टर मीन्स क्या होता है स्टूडेंट्स कि ये जो ए वेक्टर है ना, यहाँ पे आपको लिख देना ए वेक्टर और फिर डिवाइडेड बाय इसी का मैग्नीट्यूड होता है, तो मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर। तो यहाँ पे आपके पास क्या है, A vector three i cap plus four j cap फिर माइनस फाइव के कैप।
फिर इसका आप मैग्नीट्यूड यानी कि रूट अंडर थ्री का स्क्वायर नाइन, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, फाइव का स्क्वायर मतलब माइनस फाइव का स्क्वायर क्या हो जाएगा तो प्लस ट्वेंटी फाइव ही होगा। आप सबको ऐड करके देखिए तो रूट फिफ्टी होगा, पच्चीस प्लस सोलह इकतालीस प्लस नौ की जगह तो क्या हो जाएगा पचास हो जाएगा, यानी कि वन बाय रूट फिफ्टी। और यहाँ पे आपके पास क्या है तो three i cap plus four j cap minus five k cap, इस चीज़ को लिख दी, ये आपका हो गया यूनिट वेक्टर। तो देखिए स्टूडेंट्स इसी में क्वेश्चन नंबर आपको जैसे कि हम बता देते हैं आपको फोर नंबर क्वेश्चन बोला ना, if A vector and B vector then आपको ए वेक्टर और बी वेक्टर दे दिया और बोला कि अब यूनिट वेक्टर फाइंड कीजिए, लेकिन A vector plus B vector निकालिए और A vector plus B vector का यूनिट वेक्टर बताइए। देखिए ना दिया direction of A vector plus B vector, यानी कि A vector plus B vector के निकाल लीजिए, फिर उसका यूनिट वेक्टर बताइए क्या होगा। तो चलिए आपको ए वेक्टर जो दिया हुआ है एक बार उसको लिख लेते हैं। ये क्वेश्चन नंबर फोर बता रहे हैं स्टूडेंट्स। तो क्वेश्चन नंबर फोर में हम लोग को दिया हुआ है ए वेक्टर, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देते हैं सॉल्यूशन में गिवन that करके ए वेक्टर हम लोग को दे दिया हुआ है। क्या दे दिया है ए वेक्टर, तो ए वेक्टर दिया माइनस आई कैप, फिर प्लस जे कैप, फिर माइनस के कैप, और इसी में फिर हम लोग को बी वेक्टर भी दे दिया है। तो बी वेक्टर क्या दिया हुआ है two i cap minus j cap और फिर प्लस टू के कैप। और क्या फाइंड करने के लिए बोला है तो यूनिट वेक्टर फाइंड करने के लिए बोला है, लेकिन A vector plus B vector के डायरेक्शन में। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे A vector plus B vector निकाल लेते हैं। A vector plus B vector equal to minus i cap plus two i cap मिलकर के क्या हो जाएगा i cap plus j cap minus j cap तो मिलकर के जीरो जे कैप। फिर इसमें इसको आप जोड़िएगा तो क्या हो जाएगा प्लस के कैप हो जाएगा। अब इसका आपको यूनिट वेक्टर चाहिए, ठीक है, unit vector of A vector plus B vector, इसका यूनिट वेक्टर क्या हो जाएगा तो ये A vector plus B vector divided by magnitude of इसका magnitude of A vector plus B vector equal to A vector plus B vector क्या है तो i cap plus k cap, क्योंकि जीरो जे कैप में क्या हो गया आपका जीरो ही है, उसको नहीं लिखना है। अब इसका आप मैग्नीट्यूड बताइए तो आई कैप क्या हो जाएगा रूट वन प्लस इसका भी यहाँ पे क्या वन है, है ना, आई के साथ कुछ मल्टीप्लाई नहीं है तो वन है, के के साथ कुछ मल्टीप्लाई नहीं है तो वन है, तो वन का स्क्वायर तो वन ही प्लस वन का स्क्वायर तो वन ही, मिलकर के क्या हो जाएगा तो वन बाई रूट टू, फिर यहाँ पे i cap plus k cap, ये आपका हो गया आंसर इसका। तो इस तरह करके क्वेश्चन बहुत ईजी है स्टूडेंट्स, पूरा एक्सरसाइज आपसे बनेगा। एक दो क्वेश्चन और इसमें हिंट कर देते हैं। एक क्वेश्चन नंबर आपको हम एट बता देते हैं, समझे। क्वेश्चन नंबर एट क्या बोला, find a vector of magnitude eight units in the direction of the vector. आपको एक वेक्टर दे दिया और बोला कि एट, इसको आप क्या कीजिए तो इसका मैग्नीट्यूड नाइन यूनिट्स, अच्छा एट यूनिट्स मैग्नीट्यूड में इसको आप फाइंड कीजिए, ठीक है। अभी आपको हम पी यूनिट्स का बता रहे थे ना, पी से मल्टीप्लाई, यूनिट वेक्टर जो है वही फॉर्मूला, लेकिन आपको जितना मैग्नीट्यूड्स बोले उतना से मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक। चलिए तो इसी में हम एक क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं, एट नंबर क्वेश्चन।
एट नंबर क्वेश्चन में क्या बोला तो नाइन मैग्नीट्यूड्स का इसका यूनिट्स फाइंड कीजिए। तो यहाँ पे लिखेंगे सॉल्यूशन में जो चीज़ दिया हुआ है गिवन that, इसको ए वेक्टर मान लेते हैं। ए वेक्टर इक्वल टू यहाँ पे क्या दे दिया है तो five i cap minus j cap, five i cap minus j cap, फिर प्लस टू के कैप, और हमको इसमें क्या ए वेक्टर, फिर इसका magnitude of A vector multiply of eight. अब ए वेक्टर आपके पास क्या है फाइव आई कैप, फिर माइनस जे कैप, फिर प्लस टू के कैप, फिर डिवाइडेड बाय रूट अंडर फाइव का स्क्वायर क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, फिर प्लस माइनस वन का स्क्वायर तो वन, फिर प्लस टू का स्क्वायर फोर मल्टीप्लाई ऑफ एट। यहाँ पे आपके पास हो जाएगा एट बाय रूट थर्टी, फिर यहाँ पे क्या है तो five i cap minus j cap plus two k cap, ये आपका हो गया फाइनल आंसर। तो स्टूडेंट्स एक क्वेश्चन और हम इसी में हिंट करेंगे ना, कभी भी आपको इस तरह बोल दे कि आपको तीन पॉइंट दे देगा ए बी सी, ठीक है, और बोलेगा ना कि आप ए बी सी तीन पॉइंट जो है आप इसे हमको इक्विलेटरल प्रूफ करके दिखाइए। कभी कभी आपको बोल देगा कि आप इसको हमको राइट एंगल ट्राइंगल प्रूफ करके दिखाइए, तो उस वक्त प्रूफ करने का तरीका क्या होगा स्टूडेंट्स, जैसे आपको तीन पॉइंट दिया ए बी और सी होगा ना, ए बी और सी, ये आपको तीन पॉइंट मिल गया, समझे, तीन पॉइंट मिला, क्या बोला इक्विलेटरल प्रूफ करने के लिए। तो आपको अपना माइंड में सोचना है कि इक्विलेटरल मीन्स क्या होता है। एक इक्विलेटरल ट्रायंगल एक ऐसा ट्रायंगल है जिस ट्रायंगल का सभी भुजा यानी कि सब साइड्स आपस में क्या होगा इक्वल होगा, यानी कि ये A B vector, B C vector और ये जो ए सी वेक्टर होगा वो क्या होगा तो सब सेम होगा। वो चीज़ हमको प्रूफ करके दिखाना है। तो कैसे दिखाएंगे, तो ये जो ए बी वेक्टर होगा वो निकाल लेंगे, फिर ये जो बी सी वेक्टर होगा वो निकाल लेंगे, फिर ये जो ए सी वेक्टर होगा उसको निकाल लेंगे, और तीनों का देखेंगे मैग्नीट्यूड फाइंड करके और देखेंगे कि तीनों का मैग्नीट्यूड यदि सेम आ गया तो आपका इक्विलेटरल ट्रायंगल है, यदि सेम नहीं आया तो इक्विलेटरल नहीं होगा। लेकिन जब बोल दिया कि आप प्रूफ करके दिखाइए कि इक्विलेटरल है तो हंड्रेड परसेंट स्टैंड सेम होगा। तो चलिए उस टाइप का क्वेश्चन पर भी डिस्कस करेंगे। एक काम कीजिए, आप प्लीज़ का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ए यहाँ पे आपका बी और ये सी सब आपस में क्या होना चाहिए तो सेम होना चाहिए, तो ये आपका क्या हो जाएगा इक्विलेटरल ट्राइंगल प्रूफ हो जाएगा। तो चलिए स्टूडेंट्स आपको ए बी भी दे ही दिया है, बी सी भी दे दिया है और ए सी भी दे दिया है, और आपको प्रूफ करके दिखाना है कि इक्विलेटरल है। तो इक्विलेटरल कैसे हम लोग प्रूफ कर पाएंगे स्टूडेंट, जब ए बी का मैग्नीट्यूड, बी सी का मैग्नीट्यूड और ए सी का मैग्नीट्यूड तीनों का मैग्नीट्यूड सेम होगा तब ना वो क्या होगा आपका इक्विलेटरल ट्राइंगल होगा। ये ए बी, ये बी सी और ए सी का परिमाप क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। तो ए बी का मैग्नीट्यूड और बी सी का मैग्नीट्यूड और ये जो ए सी का मैग्नीट्यूड है वो क्या होगा, सेम हो जाएगा, तो हम लोग समझ जाएंगे इक्विलेटरल ट्राइंगल है। तो चलिए यहाँ पे लिखेंगे सॉल्यूशन में गिवन that, जो चीज़ दिया हुआ ना एक बार आप उसको लिख लीजिए, given that A B vector दे दिया दे दिया A B vector I cap plus two J cap फिर प्लस थ्री के कैप। हम लोग इसका मॉड फाइंड करेंगे तो लिखेंगे mod A B vector equal to root under X का स्क्वायर, एक्स यहाँ पे क्या वन है, वन का स्क्वायर वन ही हो जाएगा, फिर प्लस वाई का स्क्वायर, वाई क्या है टू है तो टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा, फिर प्लस जेड का स्क्वायर, जेड क्या है थ्री और थ्री का स्क्वायर नाइन होता है, आप सबको जोड़िएगा तो क्या आ जाएगा रूट फोर्टीन, ये हो गया। अब स्टूडेंट सेकेंड नंबर इसी का बी सी वेक्टर भी हम लोग को दे दिया हुआ है, बी सी वेक्टर क्या दे दिया है तो टू आई कैप, ये ना दिया हुआ है, हाँ टू आई कैप फिर प्लस थ्री जे कैप फिर प्लस के कैप। हम लोग बी सी का भी मैग्नीट्यूड फाइंड करके देखते हैं, यानी कि मॉड फाइंड करके देखेंगे तो क्या हो जाएगा रूट अंडर टू का स्क्वायर फोर प्लस थ्री का स्क्वायर नाइन प्लस वन मिलकर के रूट फोर्टीन हो गया। इसी में स्टूडेंट्स ए सी वेक्टर हम लोग को दिया हुआ है, ए सी वेक्टर क्या दिया हुआ है तो three I cap, three I cap plus J cap फिर प्लस टू के कैप। हमको इसका मैग्नीट्यूड फाइंड करना है तो magnitude of A C vector root under क्या हो जाएगा नाइन प्लस वन प्लस फोर मिल करके रूट फोर्टीन। तो आप लोग देख रहे हैं स्टूडेंट्स कि ये ए बी का मॉड, बी सी का मॉड और ए सी का मॉड क्या हो रहा है सेम हो रहा है, यानी कि तीनों का मैग्नीट्यूड सेम हो गया। तो ये ए बी सी हम लोग का क्या है इक्विलेटरल ट्राइंगल है। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे चूँकि magnitude of A B vector बराबर magnitude of B C vector बराबर magnitude of A C vector, सब क्या हो गया आपस में इक्वल हो गया। कितना का इक्वल तो रूट फोर्टीन का, इसलिए triangle A B C is an equilateral triangle, equilateral triangle, ये आपका प्रूफ हो गया। तो ये था स्टूडेंट्स आपका। आगे स्टूडेंट्स आप लोग से पूरा क्वेश्चन बनेगा, राइट एंगल प्रूफ करने के लिए बोला है, इंटरनली एक्सटर्नली आपको फाइंड करने के लिए बोला है, आराम से ये सब क्वेश्चन बनेगा। स्टूडेंट जहाँ तक बनेगा बनाइए, जो क्वेश्चन नहीं बनेगा उसको फिर हम नेक्स्ट डे बताएंगे। जैसे कि स्टूडेंट्स इसमें आपसे क्वेश्चन नंबर थर्टीन और फोर्टीन नहीं बनेगा, ठीक है, और ये हम आपको बनाने भी नहीं बोलेंगे क्योंकि ये क्वेश्चन नंबर थर्टीन और फोर्टीन जो है आपका कहाँ से है जानते हैं, आगे चैप्टर यानी कि थ्री डी से है। तो थ्री डी जब हम स्टार्ट करेंगे तो वहाँ पे हम बताएंगे आपको डायरेक्शन रेशियो और डायरेक्शन कोसाइन क्या होता है, तब आप इस क्वेश्चन को बना लीजिएगा, आपको कहीं दिक्कत नहीं होगा। स्टूडेंट्स एक बात और आपको हम थोड़ा बता देते हैं कि ये वेक्टर तो हम लोग जैसे पढ़ रहे हैं, ठीक है, लेकिन स्केलर स्केलर वेक्टर का वीडियो हम पहले डाल चुके थे, तो क्योंकि देवघर में जो पढ़ा रहे ना तो बहुत सारे स्टूडेंट्स वहाँ पे स्केलर और डॉट के लिए कुछ स्टूडेंट्स का छूट गया था, तो हम लोग का दो टॉपिक चल रहा था वहाँ पे, तो क्या किए थे स्केलर और डॉट को इधर यूट्यूब पे हम पहले बता दिए। इसलिए स्टूडेंट्स पहले बाद में जो चीज़ पढ़ाना चाहिए वो चीज़ पहले अपलोड कर दिए थे और ये हमको पहले पढ़ाना चाहिए, अब बाद में अपलोड हो रहा है। तो इससे आप लोग को डिमोटिवेट नहीं होना, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स बोल रहे थे ना कि सर हम लोग से इतना अच्छा वेक्टर समझ में नहीं आया, कहाँ से आप मैग्नीट्यूड फाइंड कर देते हैं, कहाँ से स्केलर फाइंड कर लेते हैं, क्या क्या बोल रहे हैं ना समझ में नहीं आता। बहुत सारे स्टूडेंट्स का इस तरह मैसेज आ रहा था। तो अब आपको दिक्कत नहीं होगा, आप ये वीडियो को पूरा फुल देख लीजिएगा, ठीक है, कहीं आपको प्रॉब्लम नहीं होगा स्टूडेंट्स। और बहुत सारे स्टूडेंट्स जो अब तक मेरे पास नहीं पढ़े हैं, यानी कि देवघर में अब तक जो मेरे पास क्लास नहीं किए तो वो स्टूडेंट्स मेरे पास देवघर में भी क्लास कर सकते हैं। तो देवघर में कहाँ पर, बिलासी टाउन देवघर में एसआरडी क्लासेस, जो चंदन सर है ना, फिजिक्स वाले चंदन सर, उन्हीं का क्लास में, उन्हीं का मतलब कोचिंग में हम पढ़ाते हैं मैथ, तो आप वहाँ पे हमसे आके क्लास कर सकते हैं। आगे स्टूडेंट्स नेक्स्ट डे आप लोग को बताएंगे, जो भी डाउट होगा आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, या फिर आप हमको डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप का ग्रुप का लिंक, एफबी का लिंक, मतलब कि वो होता है ना फेसबुक पेज, वहाँ से आप जुड़ के जो भी आपको डाउट मन करे पूछ सकते हैं। और स्टूडेंट्स बाकी बात, वहाँ से आपको फेसबुक पेज में क्या होगा ना, आप लाइक यदि इसको कर लेते हैं या फिर उसको आप जुड़ जाते हैं फेसबुक पेज में, तो आपको एक फ़ायदा होगा कि जो भी हम नोट्स या फिर टेस्ट रिलेटेड जो भी कोचिंग में लेंगे तो वहाँ पे वो नोट्स और टेस्ट का क्वेश्चन डाल देंगे। तो जो स्टूडेंट्स बाहर से हैं वो सभी स्टूडेंट्स उसको देख करके अपने से टेस्ट दे लीजिएगा, और फिर जो भी आपको मिलेगा ना नोट्स वगैरह तो वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। तो इसलिए फेसबुक पेज में भी आप जुड़ जाइए, ठीक है। बाकी बात स्टूडेंट्स व्हाट्सएप का नंबर भी मिलेगा, वही मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है। अब हमसे जो भी आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन यदि कुछ चाहिए तो आप कॉन्टैक्ट नंबर से आप हमको कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए आज के लिए थैंक यू, फिर हम लोग नेक्स्ट डे मिलेंगे।